नमस्कार आप सभी को एक गारी सुना रही हूं जो कि राग पहाड़ी पर बद्ध है हमारी गाउं की जो इस्त्रियां है वो गाया करती थी बहुत अच्छी धुन है सोचा आप लोगों को शेर करूं और शादी ब्याँ कर जब महाल होता है तो बहुत सारी इस्त्रियां एकट ज सत्रिवर श्ययक्ता होती है और जेज़ वह कहती है कि वहाई गाना गाये गाना गाये तो बहुत कुछ बोल बोल के वह स्थी भी है और 000 शव्माती भी है और उसके बाद बहुत एक दूसरे का जो गाती है उनका जब पीछा करिये जाता है तो उतना घूंगाट माटोड यहां बहुत स्लिक है सांदी तियार हो जाती हैं और सारे सब्सक्राइब उनको देखना शो करती है कि आ वह यह क्या बारी तो इसी तुरिके से लizo काय यहारी cleaned देखें करए को दोर्ट ऌर्टGe जो सुना रहे हूं बहुत अच्छे होते हैं बहुत भले होते हैं अब क्योंकि गोराख पुर हमारी सस्राल है तो इसलिए हमको गाने में और आनंदारा है गोराख पुर कैसो नरा भई भले भले घूंगरू पायल गाड़ दे भई भले भले ऐसी पायल गढ़ो गुंगरू जिसमें बसती हो घुंगरु पायल गाण दे भाई भले भले दुल्हा के माई के पहराय दे भाई भले भले गोरक पुर के सोनर भाई भले भले दुल्हा के माई के पहरत बाजे उठत बाजे वैटत बाजे लरका दूद पियावत बाजे आधी रात पलंग पर बाजे चोका जाए रस्विया बाजे हस हस चोके बघारत बाजे खरी हनवा खेते माँ बाजे गठरी धर चले माँ बाजे मेडम बाजे चोपर बाजे आधी रात पलंग पर बाजे गोरक पुर के सोनर भाई भले भले कह रही है कि दुले राजा जब बैठे हुए हैं खिचड़ी खाने के लिए कलेवा करने के लिए तो उनके लिए गाती हैं और इस बार तो देखे कोरोना की वज़े से शादी बया भी कैसे सन्नाटे में हो गया तो जब बहुत धुम धाम से और आंगन में जब दुला जो है खिचड़ी खाने बढ़ता तब गाती हैं कि दुला के माई के पहिरा दे और जब पहिर ले है तो दुला के माई तो उठत बाजे बैठत बाजे लरका दूद पियावत बाजे मुलब जो भी वो काम करेंगी सब में वो जो है बाजे की इतनी सुन्दर पायल हुनके सोनर भाई भले भले दूलहे के बूआ के उठत बाजे बैठत बाजे लरका दूद पियावत बाजे चो उका जाए रस्विया बाजे हसी हसी छोके बगारत बाजे खरीहनवा खेते माँ बाज धर कटरी चलै माँ बाज मेड माँ बाज चपार बाज आधी रात पलंग पर भाज गोरकपुर के सोनरा भाई भले भले भूरुपायल गाण दे भाई भले भले और यह तो खिचडी खाते समय भी गाती हैं और कभी-कभी स्रियां बहुत सारे ऐसे संस्कार करती हैं जैसे कि माटी खोदने जा रही हैं और जो हैं और जो भी रस्में होती हैं शादी ब्याद की तो उसमें भी जब रात भर आटा उटा चलने का भी एक वह होता है रस्मोटि है तो इसमें बहुत सारे गाउं की सारी स्रियां खटा होती हैं और पूरी रात हसी मजाग चलता है और आफस झथे वो लोग एक दूसरे के साथ भी छिड़ खाने करती हैं तो जैसे भावी हैं या फलाने हैं फलाने ऐसे करके उनका भी नाम लेकर गाती है गोरक पुर के सोनरा भाई भाले भाले भुरू पाये लेट दे भाई भावी के उठते बाजे बैठते बाजे आधी रात पलंग पर बाजे लरकां दूद पियावत बाजे खरी हनवा मेडे माऑच ौपारे चौपारे मेडे माऑच आधी रात पलंगपर वाज गुरग पूर के सो नरा भई बले बले गुरग पूर के सो नरा भई बले इस तरहखे से हसी मजआग करती हैं वो लोग और शादी ब्या इतना आनंद उठाती हैं क्योंकि पहले मनोरंजन के कोई ऐसे साधन नहीं हुआ करते थे जो कुछ था शादी बया या मुन्नन या कुछ ऐसे तेहवार तीज तेहवार होते थे जिसमें वो पूरा अपना मनोरंजन कर लेती थी बाकी समय तो अपना घर गरस्ती खेट खलिहानिसी में वेस्त रहती थी तो मैं आपको संस्कार गीतों से जोड़ती रहोंगी रुपे आपनों संते रहिएगा और पसंद करते रहिएगा और जो भी सोजाओं है वो भी आपते रहिएगा नमस्कार